Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर ब्लाउज में किस तरह से काज और बटन वाली पट्टी को सिलते हैं वो हम यहाँ पर सिखाएंगे। तो इसमें देखिए मैंने प्लेटें भी सिली हैं, तो इन प्लेटों को मैंने किस तरह से सिला है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। बहुत ही आसान तरीके से बताया है कि किस तरह से प्लेटों को सिलते हैं। तो यहाँ पर पल्ले को इस तरह से रख लेना है, ठीक है। और सीधे वाले हाथ पर हमें बटन वाली पट्टी को सिलना होता है, तो इसको सीधा रखेंगे। और यहाँ पर मैंने पट्टी ली है, पट्टी की चौड़ाई हमें साढ़े तीन इंच रखनी है। तो इसको हम यहाँ पर इस तरह से रख लेंगे, आधा इंच ऊपर बढ़ा के रखेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। आधा इंच हमने पट्टी को इसीलिए बढ़ाया है क्योंकि इसमें मैंने गले को पहले से ही बना लिया है। अगर आपने गले को पहले से नहीं बनाया है तो आपको यहाँ पर आधा इंच ऊपर बढ़ा के नहीं रखना है। तो जो हमने कपड़े को आधा इंच ऊपर बढ़ा के रखा है उसको फोल्ड करेंगे और एक बार और फोल्ड करेंगे। फिर इस तरह से फोल्ड करके हमें सीधी तरफ से सिलाई लगानी है, ठीक है। ये वाला पल्ला हमारा सीधे हाथ की तरफ आता है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो ये हमारी बटन वाली पट्टी सिलकर तैयार हो गई है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर लंबाई भी नाप लेते हैं। तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ पर तेरह इंच पर निशान लगाएंगे और इतना ही हमें फोल्ड करके सिलाई भी लगा देनी है। सिलाई यहाँ पर हम बड़ी लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर हम तुरपाई करेंगे। तो एक पल्ला हमारा सिलकर तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर ये दूसरा पल्ला लेंगे। ये दूसरा वाला पल्ला हमारा डेढ़े हाथ की तरफ आता है। तो यहाँ पर मैंने अत्तर वाली पट्टी ली है और इसकी चौड़ाई ढाई इंच है। अत्तर वाली पट्टी ही आपको लेनी है क्योंकि इससे काज बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पर इसको रख के सिलाई लगा देंगे और इसमें हमें दाब सिलाई लगा देनी है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे इस तरह से और फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर भी हमें सिलाई बड़ी लगानी है क्योंकि यहाँ पर भी हम तुरपाई करेंगे। तो जो हमने आधा इंच का अस्तर ज़्यादा लिया है उसको भी फोल्ड करके सिलेंगे। यहाँ पर भी आधा इंच का मार्जिन छोड़ के तेरह इंच पर निशान लगा देंगे और इतना ही फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है और ये वाला पल्ला हमारा डेढ़े हाथ की तरफ रहेगा और ये वाला पल्ला हमारा सीधे हाथ की तरफ रहेगा। तो इस तरह से मैंने देखी बहुत ही आसान तरीके से काज और बटन वाली पट्टी को सिलना सिखाया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये छोटी सी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.